नमस्कार, न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान आर्थिक मोर्चे पर तो बदहाली झेल ही रहा है, साथ ही वहां राजनीतिक मोर्चे पर भी भारी अस्थिरता है। विपक्ष और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि चुनाव कराओ, लेकिन सरकार का कहना है कि पैसे नहीं हैं। यही नहीं, पाकिस्तान की सरकार वहां के सुप्रीम कोर्ट से कह रही है कि भारत हमला कर सकता है, इसलिए सरकार का ध्यान अभी चुनाव कराने पर लगाना ठीक नहीं होगा। लेकिन इन सब अटकलों के बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने गुरुवार को अचानक से national assembly में विश्वास मत हासिल कर सबको चौंका दिया। सरकार और शीर्ष न्यायपालिका के मध्य बढ़ते टकराव के बीच चौंकाने वाले एक घटनाक्रम के तहत 180 सांसदों ने शहबाज शरीफ के नेतृत्व में पूर्ण भरोसा जताया। वैसे विश्वास मत हासिल करने के लिए शहबाज शरीफ को केवल एक सौ बहत्तर वोटों की जरूरत थी। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के प्रमुख और विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने निचले सदन में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के नेतृत्व में पूर्ण विश्वास को लेकर एक प्रस्ताव पेश किया। प्रस्ताव को 342 सदस्यीय national assembly में 180 सांसदों का समर्थन मिला। हम आपको बता दें कि पिछले साल अप्रैल में जब शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री चुने गए थे, तब उन्हें 174 सांसदों का समर्थन हासिल था। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने बाद में सदन को संबोधित किया और उन पर विश्वास जताने के लिए सांसदों को धन्यवाद दिया। हालांकि इसके पहले सूचना मंत्री मरियम औरंगजेब ने उन खबरों को खारिज कर दिया था कि शीर्ष न्यायपालिका के साथ विवाद के बीच प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ संसद में विश्वास मत हासिल करेंगे। हम आपको बता दें कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में चुनाव कराने के लिए पाकिस्तान के निर्वाचन आयोग को धन मुहैया कराने की खातिर सरकार द्वारा पेश किए गए धन विधेयक को national assembly द्वारा खारिज किए जाने के बाद शहबाज शरीफ के नए सिरे से विश्वास मत हासिल करने की अटकलें लगाई जा रही थी। national assembly इस साल अगस्त में अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा करेगी। संविधान के अनुसार निचले सदन के विघटन के 90 दिनों के भीतर चुनाव होंगे। इसका मतलब है कि चुनाव अक्टूबर के मध्य तक होना चाहिए। पाकिस्तान में पिछला आम चुनाव जुलाई 2018 में हुआ था। हम आपको बता दें कि इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रांतीय विधानसभाओं के चुनाव कराने के लिए दबाव बना रही है, लेकिन सरकार देश भर में एक साथ चुनाव कराने के अपने रुख पर कायम है। इस बीच पाकिस्तान में चुनाव कराने को लेकर जारी गतिरोध को समाप्त करने के लिए गुरुवार को सरकार और विपक्ष के बीच बैठक हुई और दोनों पक्षों ने आज भी इस मुद्दे पर वार्ता जारी रखने का फैसला किया। सूत्रों ने बताया है कि पहले दौर की बातचीत संसद भवन की समिति के कक्ष संख्या तीन में हुई और यह बैठक दो घंटे तक चली। सूत्रों ने बताया कि बातचीत अच्छे माहौल में हुई और दोनों पक्षों ने अपना अपना रुख सामने रखा। सरकार की वार्ता टीम के एक प्रमुख सदस्य यूसुफ रजा गिलानी ने पहले दौर के बाद मीडिया को बताया कि वार्ता शुक्रवार को फिर से शुरू होगी। उन्होंने कहा कि पीटीआई मांगें पेश करेगी और सरकार के गठबंधन सहयोगियों को मांगों से अवगत कराया जाएगा। हम आपको यह भी बता दें कि पाकिस्तान की सरकार ने ऐसे समय विश्वास मत हासिल किया है जब इस तरह की अटकलें लग रही हैं कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लागू किया जा सकता है। महंगाई तथा आतंकवाद की बढ़ती घटनाओं के चलते पाकिस्तान सरकार की अलोकप्रियता भी चरम पर है।
ऐसे में सदन का विश्वास हासिल कर शहबाज शरीफ ने अपने राजनीतिक और अन्य विरोधियों पर बढ़त बनाने की सफल चाल तो चल दी है, लेकिन देखना होगा कि सेना और सुप्रीम कोर्ट उन्हें कितने दिन तक पद पर बने रहने देते हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।